नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग एक 1600 करोड़ के मार्केट कैप की एक स्मॉल कैप कंपनी के बारे में बात करेंगे। ये जो कंपनी है दोस्तों एफएमसीजी के सेक्टर में से आती है और आपको पता है कि भाई फिलहाल जो एफएमसीजी सेक्टर है वो किस तरीके से कितनी ग्रोथ के साथ में ग्रो हो रहा है इंडिया के अंदर और इसका बेनिफिट भी इस कंपनी को मिलेगा। साथ ही साथ इस कंपनी के फाइनेंशियल फंडामेंटल और शेयर होल्डिंग पैटर्न के अंदर भी कुछ चेंजेस आए हैं, जिससे चलते मुझे ऐसा लग रहा है कि भाई आने वाले शॉर्ट टर्म से लॉन्ग टर्म के अंदर आपको अच्छे खासे रिटर्न देखने को मिल सकते हैं। और ये जो स्मॉल कैप कंपनी है फिलहाल स्टॉक का प्राइस सेवनटीन रुपीज़ का चल रहा है और दोस्तों आने वाले तीन से चार सालों के अंदर ही ये स्टॉक मल्टीप्लाई होकर वन हंड्रेड सेवेंटी रुपीज़ के लेवल को भी क्रॉस कर सकता है और ये एक बहुत ही बड़ा multibagger स्टॉक भी साबित हो सकता है। तो चलिए दोस्तों बिना वक्त शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पर कंपनी का नाम है Mishtann Foods लिमिटेड। फिलहाल जो स्टॉक का प्राइस है वो सेवनटीन रुपीज़ का चल रहा है। मैंने जैसे आप लोगों को आगे बताया था कि ये लोग एफएमसीजी के सेक्टर में से आते हैं, जहाँ पर दोस्तों ये लोग मेनली जो है वीट है, जो राइस है या जितने भी धन धान्य होते हैं जिसे हम लोग खाने के लिए यूज़ करते हैं, जिनमें से अलग अलग चीज़ें बनती है, तो उन लोगों उनकी जो यहाँ पर प्रोसेसिंग होती है, उसका जो इतना स्टोरेज होता है और उस तरह से रिलेटेड ये लोग यहाँ पर बिजनेस करते हैं। वहीं अगर मैं बात करूँ लोग ये मार्केट कैप की, तो सोलह सौ करोड़ के मार्केट कैप के साथ में एक स्मॉल कैप कंपनी है। और दोस्तों इस कंपनी ने पिछले एक महीने के दौरान 8.93% के रिटर्न लाकर दिए हैं। वहीं दोस्तों अगर मैं बात करूँ पिछले एक साल की, तो पिछले एक साल के अंदर इस कंपनी ने 89% के रिटर्न लाकर दिए हैं। लेकिन दोस्तों सिर्फ इतनी चीज़ों को देखकर आप लोग कंपनी का नाम देखकर इसको खरीदने के लिए मत चले जाना। और एक बात मैं दोस्तों मैं ये भी क्लियर करना चाहता हूँ कि मैं कोई भी SEBI registered investment adviser या तो फिर रिसर्च एनालिस्ट नहीं हूँ। और दोस्तों आप जब भी शेयर बाजार के अंदर निवेश करें तो खुद से रिसर्च और एनालिसिस कीजिए या तो फिर किसी भी सेबी अपने SEBI registered investment adviser और रिसर्च एनालिस्ट की सलाह जरूर से लें। और इस वीडियो के अंदर मैं आपको जो कुछ भी बता रहा हूँ, जो कुछ भी समझा रहा हूँ, वो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है। और मैं ये सारी चीज़ें आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप लोगों का सारा विजन क्लियर हो जाए, आपके सारे के सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो जाए। दोस्तों अगर हम लोग बात करें यहाँ पर की मैट्रिक्स की, तो इस कंपनी का जो पी रेशियो में 33 का देखने को मिल रहा है, वहीं जो सेक्टर का पी रेशियो में 52 का देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों सेक्टर के कंपेरेटिवली कंपनी की जो वैल्यूएशन है वो थोड़ी बहुत अंडर वैल्यूड है और ये एक स्मॉल कैप कंपनी है, तो ये भी एक अच्छी चीज़ यहाँ पर हो जाती है। वहीं इन लोगों का जो पीबी रेशियो है वो सेक्टर के ऑलमोस्ट सेम ही है। वहीं इन लोगों की जो डिविडेंड यील्ड है वो हमें देखने को नहीं मिल रही है कंपनी की, यहाँ पर कोई भी डिविडेंड यील्ड नहीं है। वहीं जो सेक्टर की डिविडेंड यील्ड है वो वन पॉइंट थर्टी नाइन परसेंट की देखने को मिल रही है। दोस्तों हम लोग बात करते हैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ की, जो कि है कंपनी का financial trend. Year on year revenue के अंदर काफ़ी अच्छी ग्रोथ है। वहीं दोस्तों अगर मैं बात करूँ प्रॉफिट की, तो 2020-21 के अंदर यहाँ पर थोड़ा बहुत स्लो डाउन आ गया था, लेकिन उसके बाद में जाकर जो कंपनी ने यहाँ पर प्रॉफिट ग्रोथ करी है 2022 और 2023 के अंदर कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा अच्छे अच्छे प्रॉफिट निकाले हैं, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ हमें देखने को मिल रही है। वहीं दोस्तों इस कंपनी की जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो भी हमें काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग देखने को मिल रही है। अब आप बोलोगे भाई इसके अंदर क्या है इंटरेस्टिंग है, भाई प्रमोटर की होल्डिंग 49.82% की है, एफआईएस की होल्डिंग 2.28% की है और रिटेलर्स एंड अदर पार्टीज़ की होल्डिंग जो है वो 47.90% की है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो समझने वाली चीज़ है वो यहाँ पर इनकी शेयर होल्डिंग के परसेंटेज के अंदर जो चेंजेस है वो है। दोस्तों जो यहाँ पर प्रमोटर की होल्डिंग है वो हर एक क्वार्टर के अंदर सिग्निफिकेंटली बढ़ी है। अब आप लोग बोलोगे कि भाई यार कि, कितनी ही ग्रोथ हुई है, forty nine point परसेंट से 49.77 परसेंट और फिर 49.77 परसेंट से 49.82 परसेंट जितना यहाँ पर प्रमोटर का होल्डिंग बढ़ा है। तो आप लोग बोलोगे कि इसके अंदर तो पिछले चार पाँच क्वार्टर का मिला भी ले तो भी प्रमोटर की होल्डिंग एक परसेंट जितनी भी नहीं बढ़ी है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो धीरे धीरे प्रमोटर की होल्डिंग बढ़ रही है और जो इन लोगों का इस कंपनी को लेकर, अपनी कंपनी को लेकर इंटरेस्ट है, ये हमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा सिग्निफिकेंट पॉइंट देखने को मिल रहा है और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ यहाँ पर हो जाती है हो जाती है। भाई दोस्तों जो एफ की होल्डिंग है उसके अंदर तो काफ़ी ज़्यादा मतलब धमाकेदार यहाँ पर जो ट्रेंड है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। दिसंबर ट्वेंटी टू ट्वेंटी टू के अंदर यहाँ पर जो प्रमोटर के जो जो यहाँ पर एफ की होल्डिंग थी वो जीरो थी। फिर मार्च के अंदर जाकर एफ ने होल्डिंग बनाई वन पॉइंट थर्टीन परसेंट जितना स्टेक यहाँ पर खरीदा और धीरे धीरे जो होल्डिंग है वो बढ़ते बढ़ते आज की तारीख के अंदर two point twenty eight percent की हो चुकी है। तो ये भी एक काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ हमें देखने को मिल रही है। दोस्तों मैं आ चुका हूँ स्क्रीनर के ऊपर कुछ यहाँ पर डिटेल के अंदर और एनालिसिस करने के लिए। अगर मैं बात करूँ इंटरेस्ट कवरेज रेशियो की तो कंपनी का सिक्सटीन का इंटरेस्ट कवरेज रेशियो है। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ यहाँ पर ये हो जाती है कि इन लोगों ने जितने भी डेट या बॉन्डिंग वगैरह ले रखे तो उनकी रीपेमेंट करने के लिए कंपनी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कैपेबल है। साथ ही साथ इन लोगों का जो करंट रेशियो वो फोर पॉइंट जीरो नाइन का है, मतलब कि लाइबिलिटीज़ के कंपेरेटिवली कंपनी के पास में आज की तारीख के अंदर काफ़ी ज़्यादा अच्छे एसेट्स है। एक काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ यहाँ पर हो जाती है। वहीं लोगों का जो रिजर्व है वो टू टू हंड्रेड करोड़ का है। तो सोलह सौ करोड़ के मार्केट कैप की एक स्मॉल कैप कंपनी के हिसाब से अच्छे खासे रिजर्व है कंपनी के पास में। वहीं अगर मैं बात करूँ डेट की तो फिफ्टी थ्री करोड़ का डेट है। तो इतनी बड़ी मार्केट कैप के कंपेरेटिवली, इतने अच्छे प्रॉफिट के कंपेरेटिवली नेग्लिजिबल डेट है। और प्लस जब मैं आगे आपको यहाँ पर बैलेंस शीट समझाऊंगा तभी आप लोग इसकी डेट को भी थोड़ा बहुत और अच्छी तरीके से समझ पाओगे। इन लोगों का जो अर्निंग पर शेयर है वो फिफ्टी रुपीज़ का है, फिफ्टी पैसे का है। वहीं अगर मैं बात करूँ डेट टू इक्विटी रेशियो की तो जीरो पॉइंट एटीन का डेट टू इक्विटी रेशियो है। मैंने जैसे आपको आगे बताया कि इन लोगों का जो डेट है वो काफ़ी ज़्यादा कम है, ये रेशियो भी हमें यही बताता है। और दोस्तों जो स्मॉल कैप कंपनियां होती है, जो छोटी कंपनियां होती हैं, उनका सबसे बड़ा जो दुश्मन होता है, जो उनका सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है वो डेट ही होता है। ज़्यादातर स्मॉल कैप कंपनियों के ऊपर काफ़ी ज़्यादा हाई डेट होता है, उसका बर्डन काफ़ी ज़्यादा हाई होता है। लेकिन इस केस के अंदर ऐसा नहीं है, इस कंपनी के ऊपर काफ़ी कम डेट है, तो एक अच्छी चीज़ यहाँ पर हो जाती है। वहीं लोगों का जो नेट प्रॉफिट मार्जिन है वो पिछले साल seven point sixty eight percent का था, तो सेक्टर के कंपेरेटिवली नेट प्रॉफिट मार्जिन भी अच्छे हैं। तो ऐसा नहीं कि भी कंपनी यहाँ पर मर मर के चल रही है या तो फिर धंधा ऐसे ही बस चले जा रहा है, धक्के मार मार के धंधे को चला रहे है, ऐसा नहीं है। कंपनी अच्छी खासी प्रॉफिट के साथ में चल रही है, जितना भी रेवेन्यू आ रहा है उसके अंदर से एक अच्छा खासा पोर्शन जो है वो ऐसा प्रॉफिट बन रहा है, तो एक अच्छी चीज़ यहाँ पर हो जाती है। वहीं लोगों का जो प्रमोटर होल्डिंग है वो फोर्टी नाइन पॉइंट एट परसेंट का है। वहीं कंपनी के पास में आज की तारीख के अंदर कुछ चार सौ दस करोड़ के एसेट्स हैं, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ यहाँ पर हो जाती है। दोस्तों अगर हम लोग बात करें यहाँ पर क्वार्टर रिजल्ट्स की, अगर मैं पिछले चार क्वार्टर के रिजल्ट की बात करूँ तो जो सेल्स थी वो दो हज़ार बाईस की जून वाले क्वार्टर के अंदर यहाँ पर वन हंड्रेड फिफ्टी एट करोड़ की थी, जो कि बढ़ते बढ़ते आज की तारीख के अंदर थ्री हंड्रेड एटीन करोड़ की हो चुकी है। मतलब कि पिछले चार क्वार्टर के अंदर जो सेल है वो ऑलमोस्ट डबल हो गई है। एक काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ यहाँ पर हो जाती है। वहीं दोस्तों अगर मैं बात करूँ ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो जून दो हज़ार बाईस के अंदर यहाँ पर एटीन करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था, जो कि बढ़ते बढ़ते आज की तारीख के अंदर नाइन्टी वन करोड़ का हो चुका है। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ हमें देखने को मिलती है। लेकिन दोस्तों ऑपरेटिंग प्रॉफिट के बाद में यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की अगर बात की जाए तो पहले कंपनी ट्वेल्व परसेंट के प्रॉफिट मार्जिन के अंदर खेल रही थी, जो कि बढ़ते बढ़ते आज की तारीख के अंदर ट्वेंटी एट परसेंट के हो गए हैं। जो कंटिन्यूसली ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं, तो एक काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ यहाँ पर हो जाती है। वहीं दोस्तों अगर बात की जाए प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, यानी कि नेट प्रॉफिट की, तो इलेवन करोड़ का नेट प्रॉफिट मार्जिन प्रॉफिट था, जो कि बढ़ते बढ़ते एटी सेवन करोड़ का हो गया है।
तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ हमें देखने को मिल रही है। और इसका जो सीधा का सीधा इंपैक्ट है वो हमें अर्निंग पर शेयर के अंदर भी दिख रहा है कि ग्यारह पैसे से बढ़ते बढ़ते आज की तारीख के अंदर जो अर्निंग पर शेयर है वो यहाँ पर एटी सेवन पैसे की हो चुकी है। तो ये भी एक काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ यहाँ पर हो जाती है। वही दोस्तों, अगर हम लोग एनुअल बेसिस के ऊपर इन लोगों के प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट को समझने की कोशिश करें तो पिछले चार सालों के अंदर जो ईयर ऑन ईयर सेल्स की ग्रोथ है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी रही है। वहीं इन लोगों का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है उसके अंदर भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ रही है। और जो सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ है वो दोस्तों ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है। 2016 के अंदर सिर्फ और सिर्फ दो परसेंट के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन थे, जो कि बढ़ते बढ़ते आज की तारीख के अंदर थर्टीन परसेंट के हो गए। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ हमें देखने को मिल रही है। वहीं दोस्तों नेट प्रॉफिट जो है उसके अंदर भी ईयर ऑन ईयर काफ़ी अच्छी ग्रोथ है। वहीं लोगों का जो अर्निंग पर शेयर है उसके अंदर भी हमें काफ़ी ज़्यादा अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पर डिटेल में एनालिसिस करा Mishtann Foods लिमिटेड के शेयर का। अगर मैं बात करूँ मेरे पर्सनल ओपिनियन की, पर्सनली मुझे कंपनी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी। कंपनी के फाइनेंशियल फंडामेंटल और शेयर होल्डिंग पैटर्न भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहता हूँ कि दोस्तों अगर आप लोग ऐसा सोचकर इस कंपनी के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हो कि ये इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा सेफ होगा, तो दोस्तों ये बात पूरी तरीके से गलत है, क्योंकि ये स्मॉल कैप कंपनी है, प्लस इन लोगों के थोड़ी बहुत इशू भी है इस कंपनी के अंदर। तो सारी चीज़ें यहाँ पर अच्छी नहीं है, हमें सिक्के की एक बाजू देखकर डिसीजन नहीं लेना चाहिए, हमें सारी चीज़ों को समझना चाहिए। और आप लोग जब भी इन्वेस्ट करें तो अपने SEBI registered investment adviser या तो फिर रिसर्च एनालिस्ट की सलाह जरूर से लें, या तो फिर खुद से एनालिसिस जरूर से कीजिए। और दोस्तों एक बात मैं ये भी समझा देता हूँ कि भाई ये जो है ये इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा रिस्की साबित हो सकता है, लेकिन आने वाले तीन से चार महीनों के अंदर आपको यहाँ पर मोर देन ट्वेंटी परसेंट के रिटर्न देखने को मिल सकते हैं। वहीं दो तीन सालों के अंदर आप लोग मोर देन हंड्रेड परसेंट के रिटर्न भी एक्सपेक्टेशन रख सकते हो। वहीं चार से पाँच सालों का जब हम लोग यहाँ पर विजन लेकर चलते हैं तो ये एक एफ एम सी जी के सेक्टर में से आने वाली कंपनी है, प्लस इन लोगों का बिजनेस भी अच्छी तरीके से चल रहा है। तो अगर इसी तरीके से बिजनेस के अंदर आगे ग्रोथ होती रही तो आपको टेन टाइम जितना मल्टीप्लिकेशन भी देखने को मिल सकता है। तो बस ये कुछ बातें थी जो मुझे इस वीडियो के अंदर रखनी थी। आई होप कि आपके सारे के सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। मैं मिलता हूँ आपको ऐसे वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.